चालिस, पचास या साथ बिये माई वाले इंसान को सुपर ओबेसिटी यानी बहुत अधिक वजनी इंसान की कैटेगरी में रखा जाता है। 90 बिये माई वाले बच्चे को क्या कहेंगे? दिल्ली के मेहर जन 14 साल के हैं, हाइट 5 फुट 4 इंच है, पहले उनका वजन 237 किलो था, डॉक्टर्स ने उन्हें दुनिया का सबसे वजनी टी ने जर बताया था, मेहर चर्चा में हैं क्यूंकि इन्होंने 7 माह में 60 किलो वजन कम किया है, बैरियाट्रिक सर्जरी से पहले 40 क किलो और सर्जरी के बाद 20 किलो वजन घटा है, नवंबर 2003 में जन्मे मेहर ने 3 साल के अंदर अपना वजन घटा कर 100 किलो तक लाने का लक्षे रखा है, मेहर की सर्जरी करने वाले डॉक्टर प्रदीप चौबे ने वजन घटाने की पूरी कहानी बताई, पांच प्पाइं घर पर ही पढ़ाई शुरू कर दी, डो मेहर को पास्ता और पिज़ा बेहत पसंद है, स्कूल छूटने के बाद भी लगातार जंक फूड खाने से वजन तेजी से बढ़ रहा था, जब सीधे खड़े होने में भी दिक्कत आनी शुरू हुई तो पेरेंस डॉक्टर से मिले लेकिन उम्र कम होने के कारण उन्होंने सर्जरी से मना कर दिया, तीन वजन 237 किलो हो जाने पर पेरेंस बेरियाट्रिक सर्जर्ण डॉक्टर प्रदीब चौबे से मिले, डॉक्टर चौबे के मताबिक ये शत प्रतिशत नहीं कहा जा सकता था कि सफलता मिलेगी, ऐसे में गैस्ट्रिक बेरियाट्रिक सर्जरी करने का फैसला लिया, चार ट्रीटमेंट के दौरान सबसे पहले मेहर को तीन महा तरकलो कैलोरी डाइट दी गई, इस दौरान 34 किलो वजन घटा, डॉक्टर ने फ्लेक्सिबल लियरेंजोस्कोप का इस्तिमाल किया, मसल्स के नीचे कर 10 इंचरवी की परत होने से सर्जरी में काफी दिक्कते आई, पाथ सर्जरी की मदद से पाचन तंत्र में इस तरह का बदलाव किया गया जिस से भूख कम लगे और खाना कम खाने का मन हो, आय अप्रेशन सखल रहा और एक हफ़ते के अंदर मेहर को डिस्चार्ज कर दिया ग पढ़ने के कारण जब मेहर का स्कूल जानना बंद हुआ तो डॉक्टर्स से सलह ही गई, इस दोरान वह अक्सर लेटा रहता था और पिजा पास्ता ज्यादा खाता था, इस कारण दिक्कत वढ़ती गई, मेहर को दिगई लो कैलोरी डाइट, डॉक्टर, चौब एक अनुस नतीजा ये रहा कि सिर्फ डाइट कंट्रोल करके ही 40 किलो वजन कम किया गया, क्या है बेरियाट्रिक सर्जरी, यह सर्जरी वजन कम करने के लिए होती है, यह तीम प्रकार की होती है, पहली लाप बैंड, इसके बाद खाने की ख्रमता काफी कम हो जाती है, दूसरी स्लीव गैस्ट्री का टॉमी, इसमें हर हफ्ते डेर से 2 किलो वजन कम होना शुरू हो जाता है, तीसरी है गैस्ट्रिक बेरियाट्रिक सर्जरी, इसमें आंतों को नए सिरे से विवस्थित, रियरेज़ किया जाता है, भूख बढ़ाने वाला हार्मोन ग्रेहलीन बनना काफी कम हो जाता है, इस कारण भूख काफी कम लगती है, खास बात है पोस्ट ट्रीटमेंट, इसे भी स्ट्रिक्टली फॉलो करना जरूरी है ताकि शरी में पोशक तक्वों की कमी न हो, जब डाइट और एक्सरसाइज के बाद भी वजन नहीं घड़ पाता तो यह सर्जरी की जाती ह इसके आलावा कुछ प्रेक्टर और भी शामिल किये जाते हैं